हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम लोग केमिस्ट्री के कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट और थ्योरी टाइप क्वेश्चन देख लेंगे हिंदी में। तो ये वीडियो हिंदी में रहेगी, ये मत कहिएगा कि इंग्लिश में ये वीडियो आप प्रोवाइड करिए, क्योंकि इंग्लिश में वीडियो मेरे पास इसका पीडीएफ है नहीं। तो अगर आपके पास होगा तो आप प्रोवाइड कर दीजिएगा, सेंड कर दीजिएगा तो वीडियो बन जाएगी, लेकिन ये हिंदी में रहेगी। तो देखिएगा, समझ में आएगा, नहीं समझ में आएगा तो इंग्लिश में आप देखिएगा, जहाँ पे मिल जाएगा वहाँ पे देख लीजिएगा। तो चलिए मैं हिंदी में कराता हूँ। काफ़ी स्टूडेंट मेरे चैनल पे हिंदी में भी पढ़ते हैं, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए मेरे चैनल पे काफ़ी वीडियो हिंदी में भी है। तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, एक वीडियो बनी हुई है कि कैसे मेरे चैनल से आप कैसे तैयारी कर सकते हैं नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी की, तो उससे रिलेटेड वीडियो है, तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। कंफर्म हो जाएगा कि मेरे चैनल से आप कैसे स्टेप वाइज स्टेप कैसे प्लेलिस्ट की कौन-कौन सी वीडियो देखनी है। वीडियो तो ऐसे सभी देखनी है, लेकिन तरीका आपको पता चल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की आपको लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे, फिर आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं और पूरा अच्छे से इंजॉय करते हैं। और पेन कॉपी आप लोग हाँ, ले लीजिए, नोट डाउन भी करते रहिएगा जो चीज़ इम्पोर्टेंट रहेगा या फिर जो आपको लगे इम्पोर्टेंट है, मैं, मैं मुझसे जो इम्पोर्टेंट लगेगा मैं वो बता दूंगा, और आपको भी जो लगे इम्पोर्टेंट वो क्या करिए, वो अपना नोट करते रहिए। नोट करते रहेंगे तो फिर आप रिवाइज करने में आसानी होगी। मेन तो यही है रिवाइज ही करना। अगर एक बार पढ़ लीजिए तो फिर उसको रिवाइज भी करना रहता है, क्योंकि एग्ज़ाम में जो रिवाइज किया रहता है वही ज़्यादा याद आते हैं। तो रिवाइज मोस्ट सक्सेस, सक्सेस के लिए रिवाइज करना काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। जैसे देखिए इलेक्ट्रॉन का जो डिस्कवर किया था साइंटिस्ट ने, कौन से साइंटिस्ट ने इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर किया था, तो जे जे थॉम्सन ने। प्रोटॉन की बात करेंगे तो ये गोल्डस्टीन याद कर लीजिए। न्यूट्रॉन की बात करेंगे तो जेम्स चैडविक, ये तीनों मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। पॉजिट्रॉन का कार्ल एंडरसन, और आप मेसान का, मेसान का इकावा, और Nucleus नाभिक का रदरफोर्ड, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट है और इसमें आप नाभिक Nucleus याद कर लीजिए। परमाणु क्रमांक हो गया, आधुनिक आवर्त सारणी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो मोजले साहब ने दिया था, आधुनिक मॉडर्न पीरियाडिक टेबल। और आवर्त सारणी ये देखिए, ये आवर्त सारणी की बात करेगा तो मेंडेलीफ लगाएंगे, और मॉडर्न पीरियाडिक टेबल आधुनिक आवर्त सारणी तो मोजले लगाएंगे। क्वांटम सिद्धांत मैक्स प्लांक, ये सब साइंटिस्ट के नेम हैं। परमाणु सिद्धांत जॉन डाल्टन ने, ये भी इम्पोर्टेंट है। और बोर सिद्धांत नील बोर ने, ये भी इम्पोर्टेंट है कि बोर सिद्धांत एक है, वो किसने दिया था, तो नील्स बोर ने। रेडियो सक्रियता हेनरी बैक्वेरेल ने।
नेक्स्ट हाइड्रोजन, ये भी इम्पोर्टेंट है कि हाइड्रोजन का किसने, तो कैवेंडिश ने, और नाइट्रोजन का रदरफोर्ड ने। ऑक्सीजन, ये भी इम्पोर्टेंट है, ऑक्सीजन का डिस्कवर किसने खोजा था, किस साइंटिस्ट ने, तो सीले एंड प्रिस्टले ने, ये भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट चलिए हम लोग देखेंगे, ये देखिए, नेक्स्ट हम लोग ये देखेंगे रासायनिक विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण खोजें। कुछ हम लोग देखेंगे कि किसने खोजा था, तो ये हम लोग देख लिए हैं ये स्लाइड वाली। नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग चलेंगे, प्रमुख मिश्र धातुएं और उनके उपयोग, ये भी इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से भी पूछे जाते हैं। जैसे देखिए शोल्डर में कौन-कौन से मेटल आते हैं, शोल्डर में टिन एंड लेड आता है। ये यूज कहाँ किया जाता है, इसका जोड़ों में टाँका लगाने से। तो कहीं आप टेप रिकॉर्डर बाजा बनाने में देखे होंगे, वहाँ शोल्डर का यूज किया जाता है तो जोड़ने में। नेक्स्ट हम लोग का, कांसा देख लेंगे, किसका मिक्सर होता है, कॉपर एंड टिन का। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे अभी मैं बता रहा हूँ कौन से क्वेश्चन ये देखिए, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि एल्यूमिनियम, कॉपर और एल्युमिनियम होता है, एल्युमिनियम ब्रांज में, एल्युमिनियम ब्रांज में क्या क्या होता है, कॉपर एंड एल्युमिनियम का मिक्सर होता है। काफ़ी बार तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जर्मन सिल्वर में कौन कौन से एलिमेंट मिक्स होके जर्मन सिल्वर कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। जर्मन सिल्वर में आपका कॉपर रहेगा, जिंक रहेगा, निकिल रहेगा। ये मैंने काफ़ी बार वीडियो में ट्रिक से भी बताया है, तो वीडियो आप रिवाइज करिए, सब आपको क्वेश्चन मिलेंगे, अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे और उससे बाहर पूछे भी नहीं जाएंगे। तो सभी वीडियो रिवाइज आपको करना ही पड़ेगा। ये क्वेश्चन देखिए, स्टेनलेस स्टील में आयरन रहेगा, क्रोमियम रहेगा, निकल रहेगा, कार्बन रहेगा। वही मैं बता रहा हूँ जो क्वेश्चन पूछे गए हैं एंट्रेंस एग्जाम में और पूछे जाने के चांस भी हैं। क्वेश्चन सभी पूछे गए हैं जो मैं बता रहा हूँ। जैसे एलनिको, ये भी पूछा गया, आयरन एलनिको में क्या रहेगा, आयरन रहेगा, एल्युमिनियम रहेगा और निकल रहेगा। ये तीनों मिक्स रहता है किसमें, एलनिको में। ये, ये अस्थायी चुंबक होता है एलनिको, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। जैसे ये देख लीजिए, मैग्नेलियम भी पूछा गया है, मैग्नीशियम और एल्युमिनियम का मिक्सर होता है। ये वायुयान तथा जहाज़ों को बनाने में यूज किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, ये तो काफ़ी बार सब पूछे जाते हैं। ये एल्युमिनियम है, एल्युमिनियम का अयस्क क्या है, बॉक्साइड है। ये देखिए बॉक्साइट कोरंडम है, L two O three, N A three, L F six, cryolite, ये क्रायोलाइट का फार्मूला हो गया। और ये बॉक्साइट का तो रासायनिक सूत्र आप अच्छे से देख लीजिए, बॉक्साइट, कोरंडम और N A three, N A three A L F six को क्या कहते हैं, क्रायोलाइट कहते हैं। और corundum A L two O three को कहते हैं। और बॉक्साइट की बात करेंगे तो L two O three dot two water, तो इसको कहेंगे। तो ये रट लीजिएगा, पूछता है कि एल्युमिनियम का अयस्क बताइए, और कभी-कभी इस फॉर्म में देता है, ऐसे लिखता है, कभी उसका फार्मूला दे देता है। तो ये दोनों पता होना चाहिए, तो आप गलत नहीं करेंगे। जैसे देखिए आयरन का अयस्क क्या होता है, आयरन, आयरन का ओर, अयस्क मीन्स ओर, इंग्लिश में ओर कहते हैं, तो और बताना है। अब ये भी काफ़ी बार पूछा गया है कि आयरन का अयस्क और क्या होते हैं, तो हेमेटाइट और मैग्नेटाइट। हेमेटाइट का फार्मूला है F E two O three और मैग्नेटाइट का F E three O four है, ये भी इम्पोर्टेंट है। कॉपर का भी काफ़ी बार पूछा गया है कि कॉपर का अयस्क क्या होता है, तो ये देखिए copper glance and copper pyrite, ये भी इम्पोर्टेंट है। ये कॉपर ग्लांस का फार्मूला है सी यू टू एस और कॉपर पायराइट का C U F E S two. तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कभी आपको ऐसे लिखेगा कॉपर ग्लांस कॉपर पायराइट, कभी इसके फार्मूले दे देता है, तो आपको नाम और फार्मूला दोनों पता होना चाहिए। काफ़ी बार तो जिंक का भी पूछा जाता है, तो जिंक का जिंक ब्लेंड होगा, उसको जेड एन एस से शो करते हैं, और को ये देखिए केलामाइन को Z N C O three से करते हैं, या जिंक स्पार इसको, इसको इसी को कहते हैं Z N C O three को, तो ये भी रट लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। सोडियम का क्या होता है, rock salt and sodium carbonate होता है। ये देखिए रॉक साल्ट और सोडियम कार्बोनेट, तो ये चीज़ हो जाएगा। पोटेशियम का क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, कार्नेलाइट एंड सोरा होता है। ये देखिए K C L M G C L two को कार्नेलाइट कहते हैं और डॉट सिक्स वाटर, कार्नेलाइट में कितने वाटर होते हैं, छः वाटर होते हैं, और सोरा को क्या कहते हैं, के एन ओ थ्री कहते हैं। काफ़ी बार तो ये भी पूछा गया है कि लेड, लेड का जो ओर होता है, अयस्क होता है, वो क्या होता है, गैलिना होता है। गैलिना का क्या होता है फार्मूला, पी बी एस, ये भी पूछा गया है क्वेश्चन। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए टिन, टिन का क्या होता है, टिन पायराइट्स होता है और कैस-, कैसिटेराइट होता है। तो ये टिन का फार्मूला है, टिन पायराइट्स का C U F E S N S four, और कै-, कैसेराइट का फार्मूला क्या होता है, कैसिटेराइट का फार्मूला होता है एस एन ओ टू। और ये भी काफ़ी बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट भी है। सिल्वर, ये चांदी का, ए जी सिल्वर का, तो ये सिल्वर ग्लांस होता है ए जू, ए जी टू एस, ये भी इम्पोर्टेंट है। गोल्ड का क्या होता है, सोना का ए you means gold होता है, सोना, तो इसका क्या अयस्क होता है, इसका होता है कैल्वेराइट और पेटसाइट होता है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट ये देखिए पारा मरकरी का, ये भी इम्पोर्टेंट है। सिनेबार एंड कैलोमल, इम्पोर्टेंट का मतलब क्या है, इम्पोर्टेंट का मतलब है ये सभी क्वेश्चन जो है other other medical entrance exam में ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए एग्जाम्पल है। ऐसे तो मैं नहीं बोल रहा हूँ ना कि एग्जाम्पल है। तो आप जब एंट्रेंस एग्जाम दिए होंगे या फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लगा रहे होंगे तो ये क्वेश्चन सब मिलते हैं, तो ये इस हिसाब से इम्पॉर्टेंट है। तो पारा का सिनेबार और कैलोमल देख लीजिएगा। कैलोमल का ये देखिए, इसका, ये देख लीजिएगा, इम्पॉर्टेंट है। कैलोमल का आपको ये फार्मूला पता होना चाहिए, H G two C L two को क्या कहते हैं, कैलोमल कहते हैं। और सिनेबार तो एकदम पता ही रहता है एच जी एस को, तो ये चीज़ आप अच्छे से देख लीजिएगा। मैग्नीशियम का क्या होता है, डोलोमाइट एंड कार्नेलाइट, ये भी पूछा गया है। डोलोमाइट का ये देख लीजिए, M G C O three, C S C O three को क्या कहते हैं, डोलोमाइट, और K C L M G C L two dot six water, dot six H two O को क्या कहते हैं, कार्नेलाइट कहते हैं।
नेक्स्ट देखिए कैल्शियम का देख लीजिए, माइलस्टोन और डोलोमाइट होता है। नेक्स्ट फास्फोरस का देखिए, फास्फोराइट एंड फ्लो फ्लोर एपिटाइट होता है। तो ये चीज़ हो गया। नेक्स्ट चलिए हम लोग देखते हैं क्या है, हम लोग देखें रासायनिक पदार्थों को व्यापारिक तथा रासायनिक नाम एवं सूत्र देखेंगे। तो ये देखिए इसके भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, अगर सिंपल क्वेश्चन में सब आते हैं, ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो गलत तो होने ही नहीं चाहिए, हंड्रेड परसेंट ये समझिए क्वेश्चन को आपको ऐसे क्वेश्चन को गलत नहीं करने हैं, एकदम सही करने हैं, एकदम राइट करेंगे तो फिर आपका जो रैंक है और क्वेश्चन नंबर का सही का रेशियो होता है वो बढ़ जाएगा। नहीं तो फिर अगर सिंपल क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो फिर सिलेक्शन के चांस काफ़ी घट जाते हैं। तो जैसे देखिए साधारण लवण की बात करिए तो इसमें N A C L sodium chloride को क्या कहते हैं, साधारण लवण। चिली साल्ट पीटर, ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि चिली साल्ट पीटर का फार्मूला क्या होता है, तो सोडियम नाइट्रेट को क्या कहते हैं, चिली साल्ट पीटर कहते हैं। सोडियम नाइट्रेट का formula N A N O three. सुहागा, ये भी काफ़ी बार पूछा जाता है कि सुहागा का रासायनिक नाम क्या है, बोरेक्स। और बोरेक्स का तो आप एकदम रट के चलिएगा, N A two B four O seven dot ten water को बोरेक्स कहते हैं। तो ये चीज़ आप रट के रखिएगा, गलत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट देखिए बोरेक्स का हम लोग देख लिए। सुहागा का खाने का सोडा, सोडियम बाइकार्बोनेट को खाने का सोडा कहते हैं, N H C O three. यहाँ पे एच लग जाता है तो बाई हो जाता है, अगर एच हटा देंगे तो सोडियम कार्बोनेट होता है, लेकिन एच लगा दिए तो बाई कार्बोनेट हो जाता है। धावन सोडा को सोडियम कार्बोनेट कहते हैं, इसका formula N A two C O three ten water. Caustic soda को सोडियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं, एन ए ओ एच। ये देखिए तूतिया, नीला थोथा, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि नीला थोथा का आपको फार्मूला बताना होता है, तो कॉपर सल्फेट को नीला थोथा कहते हैं, C U S O four dot five water. तो इसका फार्मूला इम्पॉर्टेंट है, रट लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा और रिवाइज करते रहिएगा। तीन चीज़ करना है आपको, लिखना है, आ, लिख लीजिए, उसको पढ़िए, फिर नेक्स्ट में रिवाइज करिए। नेक्स्ट ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि सफ़ेद कशिश को क्या कहते हैं, उजला थोथा को क्या कहते हैं। ये क्या था, नीला थोथा था, ये उजला थोथा है। उजला थोथा को Z N S O four dot seven water, important है। नेक्स्ट देखिए हरा कशिश को क्या कहते हैं, हरा कशिश को फेरस सल्फेट कहते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है कि फेरस सल्फेट किसको कहते हैं, हरा कशिश तो F E S O four dot seven water. संगमरमर को कैल्शियम कार्बोनेट कहते हैं। काली कली चूना को क्या कहते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड कहते हैं। और बुझा चूना को क्या कहते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा जाता है कि बुझा चूना, बुझा हुआ चूना का फार्मूला क्या है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। नेक्स्ट सिंदूर, ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है और पूछा भी गया है कि सिंदूर का क्या क्या कहते हैं, मर्क्यूरिक सल्फाइड को सिंदूर कहते हैं, एच जी एस को। सोरा क्या होता है, के एन ओ थ्री। सोरे का अम्ल क्या होता है, एच एन ओ थ्री। नमक का अम्ल क्या होता है, एच सी एल।
तो नेक्स्ट ये देखिए गंधक, गंधक का अम्ल H two S O four, नौसादर, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि नौसादर का केमिकल फार्मूला ये देखिए ammonium chloride N H four C L, तो ये चीज़ हो जाएगा। लाफिंग गैस ये भी इम्पोर्टेंट है। लाफिंग गैस क्या होता है, अगर इसकी स्मेल अंदर चली जाती है तो क्या होता है, आप हंसने लगते हैं, काफ़ी समय तक वो आदमी हंसता है जिसको लाफिंग गैस एन टू ओ की स्मेल हो जाती है, मतलब वो इनहेल कर लेता है, तो इसको कहते हैं लाफिंग गैस। जिप्सम ये भी इम्पोर्टेंट है, जिप्सम का तो काफ़ी बार पूछा जाता है, C S O four dot two water, और यहीं पे प्लास्टर ऑफ पेरिस पूछा जाता है तो C S O four half water हो जाता है, जितना ये रहता है उसका हाफ वाटर रहेगा तो प्लास्टर ऑफ पेरिस रहता है, तो ये तो लेकिन जिप्सम ही है, तो ये चीज़ हो जाएगा। नेक्स्ट में हम लोग देखेंगे ड्राई, ड्राई आइस, ये भी इम्पोर्टेंट है। शुष्क बर्फ का फार्मूला पूछा गया है, सी ओ टू को, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं, शुष्क बर्फ या ड्राई आइस कहते हैं, ड्राई मतलब सूखा आई बर्फ कहते हैं। फिटकरी ये भी इम्पोर्टेंट है, फिटकरी का भी देख लीजिए, K two S O four L two S O four को whole thrice dot into twenty four water को क्या कहते हैं, फिटकरी, पोटेशियम एल्युमिनियम सल्फेट, एकदम ये आप देख लीजिएगा, इम्पोर्टेंट है, फिटकरी का पूछा जाता है। नेक्स्ट गैलिना देख लीजिए, गैलिना का पी बी एस कहते हैं। टी एन टी ये भी इम्पोर्टेंट है, ट्राई नाइट्रो टाल्बिन को क्या कहते हैं, टी एन टी कहते हैं। C six H two C H three N O three का whole thrice. Next caustic potash, potassium hydroxide को के एच कहते हैं। नेक्स्ट चलिए हम लोग क्या देखने वाले हैं, नेक्स्ट हम नेक्स्ट हम लोग व्यापारिक नाम, रासायनिक नाम ये सब देख लेंगे। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछे जाने के चांस भी हैं, तो छोड़ेंगे तो नहीं, अच्छे से कर लेंगे। विरंजक चूर्ण को क्या कहते हैं, रासायनिक नाम ब्लीचिंग पाउडर और सूत्र C A O C L C L, ये चीज़ हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है। ब्लीचिंग ये ऐसे पूछा जाता है कि ब्लीचिंग पाउडर का formula. Next plaster of Paris देख लीजिए आ गया, जो मैंने बताया था कि जितना रहेगा उसका हाफ वाटर रहता है। सी एस ओ फोर कितना है, C S O four one है कि टू, टू है, देखिए टू यहाँ पे लगा नहीं है होल ट्वाइस करके, तो सी एस ओ फोर दो है तो एक वाटर देख लीजिए है। अगर यहाँ पे कुछ नहीं होता तो यहाँ पे हाफ वाटर हो जाता, जितना ये रहेगा उसका हाफ वाटर रहता तो उसको प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। पहचानने का तरीका ये मैं बता रहा हूँ ना। नेक्स्ट साल्ट केक क्या है, N A two S O four, ये भी पूछा गया। साल्ट केक का फार्मूला क्या होता है, तो साल्ट केक को सोडियम सल्फेट होते हैं, N A two S O four. Glauber लवण sodium sulphate, N A two S O four dot ten water को क्या कहते हैं, ग्लोबर साल्ट कहते हैं, ग्लोबर लवण कहते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है।
नेक्स्ट देख लीजिए बालू, silicon oxide silicon oxide S I O two को क्या कहते हैं? सिलिका कहते हैं, बालू कहते हैं। अम्लराज, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि अम्लराज को क्या कहते हैं कि अम्लराज जो होता है इसमें थ्री एच सी एल होते हैं और एक एच एन ओ थ्री होता है, ये भी क्वेश्चन खूब पूछा गया है। और भारी जल तो आप जानते हैं डी टू ओ होता है। और श्वेत पोटास क्या होता है? के सी एल ओ थ्री होता है। नेक्स्ट हाइड्रोजन परऑक्साइड क्या होते हैं? एच टू ओ टू होता है। चाइनीज श्वेत क्या होते हैं? जेड एन ओ होते हैं। हाइपो क्या? हाइपो मार्स गैस, ये इंपॉर्टेंट है। मार्स गैस को मीथेन कहते हैं और इसका फार्मूला होता है सी एच फोर। काफ़ी बार क्वेश्चन ये पूछे गए हैं सब। एल्कोहल, एल्कोहल हाल क्या होता है? Ethyl alcohol, ethyl alcohol. चीनी sucrose C six H twenty two O eleven को क्या कहते हैं? सुक्रोज कहते हैं। एकदम देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। सुक्रोज का फार्मूला क्या हो जाएगा? ये ग्लूकोज नहीं है, सुक्रोज का formula C twelve H twenty two O eleven, important है, एकदम अच्छे से देख लीजिएगा। नेक्स्ट चलिए हम लोग कुछ N C R T fact देख लेते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ये भी देख लेते हैं, यहीं पे इसको भी ख़त्म करते हैं क्योंकि इम्पोर्टेंट है, पूछा भी गया। जैसे एक बार पूछा गया था कि रक्त ब्लड का जो पीएच होता है, पीएच मान होता है वो कितना होता है, तो सेवन पॉइंट फोर, सेम डाटा यही दिया गया था, तो इम्पोर्टेंट भी है। समुद्री जल का कितना होता है? एट पॉइंट फोर। लार जो बनता है, माउथ में जो लार बनता है उसका पीएच कितना होता है? सिक्स पॉइंट फाइव से लेकर seven point five, means basic ही होता है। दूध का पीएच कितना होता है? मिल्क का, मिल्क का सिक्स पॉइंट फोर होता है, मीन्स ये एसिडिक होता है। मूत्र का कितना होता है? सिक्स होता है, मतलब यूरिन का जो होता है, तो ये क्या कितना होता है यूरिन का? यूरिन का मूत्र का होता है सिक्स होता है। शराब का कितना होता है? एसिडिक होता है, इसलिए टू पॉइंट एट। एसिडिक और बेसिक कैसे बता रहे हैं? अगर छः के इधर है सिक्स पॉइंट फाइव ऐसे कस के पीएच अगर ऊपर है तो वो होता है बेसिक होता है, और अगर इससे कम इधर जाएगा दो तीन चार रहेगा तो वो क्या रहेगा? एसिडिक रहेगा इस हिसाब से। और ये क्या होता है? ये न्यूट्रल पॉइंट होता है, अगर इसका इतने पे रहेगा सेम तो न्यूट्रल पॉइंट। शराब का कितना होता है? टू पॉइंट एट। सिरका का कितना होता है? सिरका तो काफ़ी एसिडिक होता है ना, काफ़ी लोग इसको टेस्ट इसका लिए होंगे सिरका का, तो टू पॉइंट फोर होता है। और नींबू का तो एसिडिक होता है टू पॉइंट टू होता है। सिरका से ज़्यादा नींबू का क्या होता है? एसिडिक होता है। तो ये सब आप लोग देख लिए होंगे। नेक्स्ट ये तो हो ही गया है, इस, इस, इसी स्लाइड में हुआ था। ये देखिए कुछ N C R T fact हैं तो ये भी देख लीजिए। कृत्रिम वर्षा करने के लिए आर्टिफिशियल जो रेन होता है, मूवी वूवी में देखे होंगे, जहाँ मन करता है वहाँ वो बारिश करा लेते हैं और बारिश में गाना भी शूट कर लेते हैं। तो उसमें कृत्रिम वर्षा कराने के लिए सिल्वर आयोडाइड ए जी आई का यूज का प्रयोग काफ़ी किया जाता है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है।
और शुद्ध जल का पीएच कितना होता है? जो नॉर्मल वाटर होता है उसका पीएच होता है सेवन होता है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। आ, मतलब न्यूट्रल होता है, लगभग सेवन का न्यूट्रल ही मान के चलिए कि न्यूट्रल पीएच होता है। और अगर इसके ऊपर गया तो बेसिक हो जाएगा और इसके नीचे अगर रहेगा सात से तो वो एसिडिक हो जाएगा। इस हिसाब से शुद्ध जल का पीएच जो होता है सेवन ही होता है। नेक्स्ट, अग्निशामक के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। मतलब अग्नि कहीं पे आग लगी है उसको बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का यूज होता है। क्योंकि CO2 का यूज इसलिए करेंगे क्योंकि कोई भी चीज़ अगर जल रही है जल रही है तो उसको ये समझिए जलने के लिए ऑक्सीजन ज़रूर चाहिए, ये हंड्रेड परसेंट जान के रखो। आ, कुछ भी जल रहा है तो उसको ऑक्सीजन ज़रूर चाहिए। और अग्नि बुझाने के लिए जब सी ओ टू छोड़ देंगे तो वहाँ पे ऑक्सीजन ख़त्म हो जाती है और आग बुझ जाता है। तो इस हिसाब से इसमें अग्निशामक के रूप में C O carbon dioxide C O two का प्रयोग किया जाता है। तो ये पूरा कंप्लीट था। नेक्स्ट में हम लोग केमिस्ट्री किए हैं, नेक्स्ट में हम लोग बायोलॉजी या फिजिक्स कर लेंगे। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों चल रही है, आप घबराएं नहीं, सब आसानी से होगा। बट जो भी स्टूडेंट इंग्लिश में ज़्यादा प्रीफर करते हैं तो उनके लिए तो काफ़ी बेनिफिट है, क्योंकि इंग्लिश अगर आप कर रहे हैं तो आपका तो हिंदी वाले स्टूडेंट क्या करें, यूपी वाले बोर्ड के लिए एक ये न्यूज़ है मेरे लिए, मैं बता दे रहा हूँ आपको कि आप <clears throat> कैसे आसानी से आपका सिलेक्शन हो सकता है। हिंदी वाले स्टूडेंट मेरे चैनल पे क्या करें, इंग्लिश ज़रूर देखा करें, क्योंकि इंग्लिश में मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ और हर चीज़ बारीकी से समझा देता हूँ। इंग्लिश वाले में तो हिंदी में ही एक्सप्लेन करता हूँ ना, ना कि इंग्लिश में, तो हिंदी में ही बोलता हूँ, ऐसा तो है नहीं कि इंग्लिश में ही चलता है। तो इंग्लिश आप ज़रूर वीडियो देखिए, दो तीन बार देखिए, समझ में आ जाएगा, ऐसा नहीं है। काफ़ी स्टूडेंट देख भी रहे हैं तो ये चीज़ हो जाएगा। और जैसे सी टी हो गया, काफ़ी स्टूडेंट पूछ रहे हैं सी टी का एडमिट कार्ड कब आएगा, तो इससे रिलेटेड एक वीडियो भी मैंने लेटेस्ट बनाया था। लेटेस्ट का मतलब कि जो अपडेट आया था C T common entrance test B S C nursing का जो होता उसका अपडेट आया था, तो उसी से वीडियो बनाया था। तो अभी अपली इसका एडमिट कार्ड नहीं आया है, जैसे आएगा आपको इन्फॉर्म किया जाएगा, वो वीडियो आप देख भी सकते हैं चैनल पर, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हो सकता है लिंक भी दे दें। और के जी एम यू, आप के जी एम यू हो गया, G S V M Kanpur अगर कराती है खुद की यूनिवर्सिटी है, अगर BSc Nursing इस साल कराती है, और cppnet तो कराएगा ही। अगर ये सब ये समझिए आपका मान के चलिए बीस से लेके पच्चीस दिन में आपके ये सब फॉर्म आ जाएंगे। तो घबराएं नहीं, बस पढ़ाई करते रहें। और पढ़ाई कितना करना है, चौबीस घंटे में अब आप दस से बारह घंटे से कम नहीं कर सकते, इतना करेंगे तो फिर हो जाएगा। और हर घंटे में आपका इवेल्युएशन इवेल्युएट भी करना है अपने आप को कि कितना मैंने परफॉर्मेंस एक घंटे में किया है। ये नहीं कि दस से बारह घंटे बैठे हैं तो मोबाइल पे रील देख रहे हैं, व्हाट्सअप देख रहे हैं, तो ऐसा नहीं है, पढ़ना ही है और कुछ नहीं करना है। और अपने आप को मोटिवेट करिए और सिलेक्शन ज़रूर होगा आपका, तो मेहनत करिए ज़रूर। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और बेस्ट वीडियो भी आपको प्रोवाइड करेंगे। Thank you, धन्यवाद।